आज भारतीय समाज अपना पहनावा खान पान रीति रिवाज भूल रहा है तो इसका मूल कारण पाश्चात्य संस्कृति और इसका प्रभाव ही है। हम पश्चिम के देशों के तौर तरीके अपनाने की होड़ में लगे हैं तथा पाँच हज़ार वर्ष पूर्व भारतीय सभ्यता एवं संस्कृति को भुलाते जा रहे हैं। वक्त है हमें समय रहते सावधान हो जाना चाहिए तथा अपनी संस्कृति को बचाने का प्रयत्न करना चाहिए। भारतीय समाज की संस्कृति आध्यात्म प्रधान संस्कृति कही जाती है, जबकि पाश्चात्य संस्कृति को भौतिक प्रधान संस्कृति के रूप में देखते हैं। आध्यात्म प्रधान संस्कृति से तात्पर्य अभौतिकतावादी दृष्टिकोण को अत्यधिक महत्व मिलने से है। प्राचीन काल से ही भारत संस्कृति में विश्वास, भावना, आस्था, धर्म, रीति रिवाजों, परंपराओं आदि का अत्यधिक महत्व रहा है। धर्म प्रधान संस्कृति होने के कारण लोगों ने इसे आध्यात्म प्रधान संस्कृति माना है। परंपरागत दृष्टिकोण के तहत हम अपने धार्मिक अर्थात आध्यात्मिक दर्शन को लेकर काफ़ी हद तक अतीत के प्रति महिमा मंडित भाव रखते लेकिन आज आवश्यकता इस बात की है कि वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाकर हमें इस तथ्य का मूल्यांकन करना चाहिए कि इक्कीसवीं सदी में भी क्या पाँचवीं सदी की मान्यताओं को जारी रखा जा सकता है। आज दुनिया विज्ञान की निरंतर वृद्धि के दम पर चाँद तो क्या सूर्य को भी खंगालने की कोशिश कर रही है। मानव का क्लोन बनाकर ईश्वर की सत्ता को चुनौती देने की कोशिश की जा रही है। तो क्या इन परिस्थितियों में धर्म या आध्यात्मिकता को आवश्यकता से अधिक महत्व देना प्रासंगिक एवं बुद्धिमानीपूर्ण है? भारतीय संस्कृति बनाम पाश्चात्य संस्कृति। पाश्चात्य संस्कृति भौतिक प्रधान है, अर्थात वैज्ञानिक संस्कृति है। भौतिक प्रधान संस्कृति का अर्थ एक ऐसी संस्कृति से है जो यथार्थवादी दृष्टिकोण को अधिक महत्व देती है। भौतिक या सामान्य अर्थ देखने या इंद्रिय बोध से साक्षात संबंध रखने वाली वस्तु से है। भौतिक से तात्पर्य है यथार्थ वास्तविक, इसीलिए इसे वैज्ञानिक माना जाता है, क्योंकि वैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य जांच पड़ताल की मूल्यांकनात्मक पद्धति अपनाकर एक सामान्य सिद्धांत या नियम बनाने से संबंधित होता है, जिसके आधार पर भविष्यवाणी की जा सके और व्यक्ति एवं समाज की जीवन शैली को बेहतर बनाया जा सके। आजकल इस बिंदु पर भी सभी समझदार लोग भारतीय युवाओं के इस दृष्टिकोण की आलोचना करते हैं कि जिसमें उन पर पाश्चात्य संस्कृति से अत्यधिक प्रभावित होने का आरोप लगाया जाता है। पाश्चात्य संस्कृति के प्रभाव के कारण संयुक्त परिवार प्रणाली का विघटन हो रहा है। पारिवारिक जीवन तनावपूर्ण एवं संघर्षपूर्ण हो गया है। पाश्चात्य संस्कृति की नकल के कारण लोग स्वतंत्र होकर जीवन यापन करना पसंद करते हैं। परिणाम स्वरूप वैवाहिक संबंधों में सुदृढ़ता एवं आत्मीयता का अभाव उत्पन्न हो गया है। संयुक्त परिवार में वैवाहिक संबंधों को टूटने से बचाने के लिए जो पारिवारिक पृष्ठभूमि होती है, वर्तमान के एकल या नाभिक परिवारों में इसका अभाव है। इस कारण विवाह विच्छेद की समस्या में वृद्धि हुई है। पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव, लेकिन दूसरी ओर प्रेम विवाह, अंतर्जातीय विवाह जैसे मामलों में वृद्धि हुई है। विशेषकर महिलाओं के व्यक्तित्व के विकास में शिक्षा के प्रचार ने उन्हें अधिक महत्वाकांक्षी और आत्मविश्वासी बना दिया है। उनमें आत्मनिर्भरता की भावना का अत्यधिक प्रचार होने से परिवार का संतुलित एवं सुदृढ़ विकास होता है। शैक्षिक एवं आर्थिक दृष्टि से आत्मनिर्भर महिलाएँ जो परंपरा की बेड़ियों में जकड़ कर घर की चार दीवारी में कैद थी, अब पुरुषों के समान अधिकार प्राप्त कर। आजकल सबसे बड़ी समस्या पाश्चात्यकरण को आधुनिकीकरण की प्रक्रिया समझने संबंधी भूल है। समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण से पाश्चात्यकरण एवं आधुनिकीकरण की प्रक्रियाएँ सिद्धांत भिन्न है, लेकिन व्यवहारिक रूप से कुछ भिन्नता होने के बावजूद उसमें काफ़ी समानता है। सरल शब्दों में कहें तो भारत में आधुनिकीकरण की प्रक्रिया पश्चिमीकरण की प्रक्रिया द्वारा ही प्रारंभ होती है। पश्चिमीकरण की प्रक्रिया में जहाँ पश्चिमी संस्कृति का अनुसरण किया जाता है, जिसमें आधुनिक मूल्यों के साथ साथ कुछ रूढ़िवादी परंपराएँ भी शामिल होती है, जबकि आधुनिकीकरण की प्रक्रिया एक मूल्य भारित अवधारणा है, अर्थात आधुनिक मूल्यों का अनुकरण करना एवं उसके अनुरूप व्यवहार करना आधुनिकीकरण है। इस तरह पश्चिमीकरण की प्रक्रिया के अंतर्गत आँखें मूंद कर पाश्चात्य देशों की संस्कृति का अनुसरण करना ही आधुनिकीकरण नहीं है। पाश्चात्य संस्कृति के सकारात्मक एवं नकारात्मक प्रभाव। पश्चिमीकरण के अंतर्गत मौजूद आधुनिक मूल्यों का अनुसरण करना तार्किक एवं उपयुक्त लगता है, लेकिन पाश्चात्य संस्कृति के अन्य तत्वों का अंधानुकरण अनुचित है। पाश्चात्य संस्कृति का अनुकरण करने की होड़ में हम अपनी भाषा, संस्कृति, वेशभूषा, कला, रहन सहन, साहित्य आदि को भूल गए हैं। आधुनिकता की इस दौड़ में हमने आर्थिक के साथ साथ सांस्कृतिक क्षेत्र में भी अत्यधिक प्रगति की है। शिक्षा का प्रसार, संचार साधनों का विकास, भौतिकतावादी संस्कृति का प्रचार आदि कारकों ने रूढ़िग्रस्त परंपरागत भारतीय आदर्शों में अनेक सकारात्मक परिवर्तन किए हैं। रूढ़िग्रस्त, आडंबरपूर्ण एवं अतार्किक धर्म के प्रति लोगों का लगाव कम होता जा रहा है। अधिकांश लोग अब भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास करने लगे हैं। आधुनिकता असमय की, लेकिन इसी के साथ साथ भौतिकतावादी दृष्टिकोण ने लोगों को यांत्रिक बना दिया है। संवेदनाएँ, प्रेम, आत्मीयता का स्थान कृत्रिम एवं औपचारिक संबंधों ने ले लिया है। मनुष्य अब अधिक एकांकी एवं स्वकेंद्रित बन गया है। लोगों के बीच आत्मीयता एवं आमने सामने से स्नेहपूर्ण संबंध समाप्त होते जा रहे हैं। परिणाम स्वरूप सामाजिक जीवन नीरस एवं अर्थविहीन होता जा रहा है। इसी कारण आज आवश्यकता भारतीय संस्कृति की परंपराओं को सहेज कर रखने के साथ साथ पाश्चात्य संस्कृति के आधुनिक मूल्यों को आत्मसात करने की है। पारंपरिकता आधुनिकता को आधार प्रदान करती है, उसे शुष्क एवं नीरस बुद्धि विलासी बनाने से बचाती है। मानवीय व्यवहार को एक सम्यक अर्थ प्रदान करती है। भारतीय संस्कृति की परंपराएँ हमें भारतीय होने का एहसास करवाती है, जो हमें विश्व के अन्य देशों के विकास की दौड़ में आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती है। भारतीय संस्कृति की अनेक परंपराएँ ऐसी है जो सामाजिक जीवन को अधिक सरस एवं आत्मीय बनाए रखने में योगदान करती है, जिससे मनुष्य की तरह जीवन जिया जा सकता है, यंत्र की तरह नहीं। साथ ही पाश्चात्य संस्कृति की अनेक विशेषताएँ हमारे विचारों को अधिक तार्किक एवं बौद्धिक बनाती है, जिन्हें हम अपने व्यवहार में क्रियान्वित कर मनुष्य जीवन को और अधिक सार्थक बना सकते हैं।
अतः दोनों में परस्पर विरोध नहीं बल्कि अन्योन्याश्रित संबंध है। पश्चिमी सभ्यता बनाम भारतीय सभ्यता। पश्चिम की प्रौद्योगिकी और पूर्व की अधर्म चेतना का सर्वश्रेष्ठ लेकर ही नई मानव संस्कृति का निर्माण संभव है। पश्चिम नया धर्म चाहता है, पूर्व नया ज्ञान। दोनों की अपनी अपनी आवश्यकताएं हैं। वहाँ यंत्र है, मंत्र नहीं। यहाँ मंत्र है, यंत्र नहीं। वहाँ भौतिक संपन्नता है। पश्चिम के आध्यात्मिक दैन्य को दूर करने में पूर्व की मैत्री, करुणा और अहिंसा के संदेश महत्वपूर्ण होंगे तो पूर्व के भौतिक दैन्य पश्चिमी प्रौद्योगिकी दूर करेगी। पूर्व पश्चिम के मिलन से ही मनुष्य की देह और आत्मा को एक साथ चरितार्थ मिलेगी। इससे प्रौद्योगिकी की जड़ता के बंधनों से मुक्ति होगी और पूर्व को आध्यात्मवाद, परलोकवाद तथा निष्क्रियतावाद से छुटकारा मिल जाएगा। भाग्यवाद को प्रौद्योगिकी से जोड़कर हम मनुष्यता के अकर्मण्यता को दूर कर सकते हैं तथा धरती के जीवन को सर्वोत्तम बनाएंगे। जीवन से भाग करके नहीं, उसके भीतर से ही लोक मंगल की कामना करनी होगी। विरक्तिमूलक आध्यात्मिकता का स्थान लोक मांगलिक आध्यात्मिकता लेगी। यह आध्यात्मिकता लोकमंगल और लोक सेवा में ही चरितार्थ हो पाएगी। मनुष्य मात्र के दुख, उत्पीड़न और अभाव के प्रति संवेदित और क्रियाशील होकर ही हम अपनी आध्यात्मिकता को प्राणवान और जीवन को सार्थक बना सकते हैं। ज्ञान को शक्ति में नहीं, परमार्थ अर्थात उत्सर्ग में ही ढालकर हम मानवता को उजागर करेंगे। प्रकृति में हमने जो कुछ पाया है उसे हम बलात् छीनी हुई वस्तु क्यों माने? क्यों न हम स्वीकार करें कि प्रकृति ने अपने अक्षय भंडार को मानव मात्र के लिए अनावृत कर रखा है। प्रकृति के प्रति प्रतियोगिता और प्रतिस्पर्धा का भाव क्यों? वस्तुतः प्रकृति के प्रति सहयोगी, कृतज्ञ और सहयोगी होकर ही मनुष्य अपनी भीतरी प्रकृति को राग द्वेष से मुक्त करता है और स्पर्धा को प्रेम में बदलता है। आज के आणविक प्रौद्योगिकी को मानव कल्याण का साधन बनाने की अत्यंत आवश्यकता है। यह तभी संभव है जब मनुष्य की बौद्धिकता के साथ साथ रागात्मकता का विकास हो। रविंद्रनाथ और गांधी जी का यही संदेश है। कामायनी के रचयिता जयशंकर प्रसाद ने श्रद्धा और ईड़ा के समन्वय पर बल दिया है। मानवता की रक्षा और उसके विकास के लिए पूर्व पश्चिम का सम्मिलन आवश्यक है। यह कवि पंत का कथन चरितार्थ हो सकेगा। मानव तुम सबसे सुंदरतम हो। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।